अमस्कार दोस्तो मैं विजे कसाना डेजिटल फ्री सिक्षा के यूटूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ दोस्तो एससी की तरफ से एक सांदार कदम बढ़ा गया है और ये कदम काफी बरतियों के लिए बढ़ा गया है नेकी इस बरती के लिए लेकिन सात्यों आप इ सारी जानकारी देखना चाते हैं और ये PDF पराप्त करना चाते हैं डीटेल रेजल्ट की PDF है सात्यों तो आप अमारे टेलिग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं टेलिग्राम का नाम है डिजिटल फ्री सिक्ष्या और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है प्लिक साथ्यों ALM बर्ति का कल स्याम को रिजल डाला गया और आज इसकी डिटेल लिस्ट है ये देख सकते हैं जी लिस्ट ओफ स्लेक्टिड कंडिडेट हूँ है क्लेमड एंड अवार्डिड मार्क्स यहन की जो स्लेक्टिड कंडिडेट हैं उन्होंने सोच्य एकोनोमिक क्राइट इसकी डिटेल के लिए वो प्रोवाइड करवा दी गई है साथ्यों जिससे कि कोई भी अगर फरजी कंडिडेट है या जिसने नमबर फरजी ले लिए हैं उसके गर में यह नमबर है नहीं और उसने ले लिए तो साथ्यों उनको पकड़ने के लिए एक सांदार कदम हम इसक को कह सकते हैं यह डिटेल लिए शेयर कर दी जाती है तो अगर किसी भी साती के पाच ऐसे सुचना है तो वो एक साथ्यों पूरी सतेतर पेज की पीडियेफ है जिसमें जानकारी प्रोवाइड करवाई गई है साथ्यों इसमें एक कंडिडेट को दस से ज़दर नमबर नहीं नहीं दिये गये हैं जाए कंडिडेट के बाराया पंद्रा कितने भी नमबर बनते हों कि समें एक्सिडियन्स के मार्क्स भी हैं तो इससे कई कंडिडेटों के दस से ज़दर नमबर नहीं दे सकते तो यह अच्छा कदम है साथ यो पारदर्शिता की तरफ ऐसे ओपन लिष लिष्ट तबी बरति की पारदर छिदाकि शचाई है वो सब के सामने आती है तो ये एंचासे का अच्छा कदम है और ये भी सांधर कदम है कि कल रजल्ट आया और दूसरे दिन इसकी डिटेल लिष्ट भी जारी कर दी अगर 6 मेने बाद या 12 मेने बाद डिटेल लिष्ट आती है तो उसका ज्यादा कुछ ओचित्ते नहीं रहता तो तुरंत लिष्ट जारी करना भी सांदर कदम है लेकिन अब और भी जो बच्यू ही एट्रसी बर्तियों की प्रोब्लम है उनमें भी सुधार की गुंजायस है वो भी अगर सुधार हो जाए तो फिर बर्तियों में जो युवाओं को परिशानी आती है वो परिशानी नहीं आएंगी ऐसी ही और बर्तियों की अपडेट जानने के लिए चैनल के साथ बने रहें वीडियो को लाइक और जयता शेयता शेयर करें वीडियों यह तक देखने के लिए दन्यवाद मिलते है नेक्स उडियों में